दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। ओ रब दी कसम।
Hey guys, welcome to back my new video. तो आज की इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस तरह का ट्रेंडिंग status video कैसे एडिट किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल technical ghannu में। और हाँ दोस्तों, अगर आप अभी तक मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहाँ पर बात करता ही रहता हूँ और जो मटेरियल आपके पास नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster है। तो वो आप लोग को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा न्यू प्रोजेक्ट का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नाइन बाई सिक्सटीन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और क्रिएट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और एडिटिंग पर क्लिक करके ऊपर में आप लोग को यहाँ पर टू को सेलेक्ट कर लेना है, टू को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को नीचे में बीच में फिल स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो बीच वाले ऑप्शन फिल स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद दोस्तों सिंपली आप अपना जिन जिन फोटो के साथ status video बनाना चाहते हो उन सभी फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आप जितने भी फोटो के साथ status video बनाना चाहते हो उन सभी फोटो को आप लोग को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल नाइन फोटो को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आप लोग को ऊपर से कट कर देना है और कट करने के बाद दोस्तों सबसे पहले वाले फोटो पर क्लिक करके आप लोग को यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चलाना है, अपने फोटो के विग्नेट को ऑन कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है, अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। उसके बाद फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद इससे अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को इससे अगले वाले फोटो पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को अपनी फ़ोटो के विग्नेट को ऑन कर देना है। फोटो के विग्नेट को ऑन करने के बाद दोस्तों अगर आपका फोटो यहाँ पर स्क्रीन में पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट ना हो तो सिंपली आप लोग को ऊपर में पेन एंड जूम वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो पेन एंड जूम वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके यहाँ पर आप लोग को दोनों उंगली से खींच करके अपनी फ़ोटो को थोड़ा सा जूम करके पूरे बीच में आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है स्क्रीन में। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। इसी प्रकार से दोस्तों आप जितने भी फोटो को ऐड किए होंगे सारे फोटो के विग्नेट को आप लोग को ऑन कर देना है और जो वाला फोटो स्क्रीन में पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट ना हो उस वाले फोटो के पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके यहाँ पर अपने फोटो को दोनों उंगली से खींच करके जूम करके पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को बीच में एडजस्ट कर लेना है।
सारे फोटो के विग्नेट को ऑन करना है और जो फोटो अच्छे तरीके से स्क्रीन में एडजस्ट ना हो उस वाले फोटो को पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को स्क्रीन में एडजस्ट कर लेना है पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद पूरे शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक लाइटिंग वाला पार्टिकल इफेक्ट टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले lighting particle effect template video को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले इसके मिक्सर वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर टैप करके इसके साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको जीरो पर रख लेना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके स्प्लिट स्क्रीन वाले ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद ऊपर चलाना है आप लोग को इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को इसके कॉन्टेस्ट को थोड़ा सा बढ़ा देना है, थोड़ा सा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसके कॉन्टेस्ट को 25% बढ़ा देता हूँ, आप अपने हिसाब से इसके कॉन्टेस्ट को बढ़ा लीजिएगा। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक व्हाइट वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले व्हाइट एंड ब्लैक वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले इसके भी मिक्सर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस पर टैप करके इसके भी साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको जीरो पर रख लेना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी स्प्लिट स्क्रीन वाले ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको भी पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर भी आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को शुरुआत से सिक्स नंबर वाले फोटो पर क्लिक कर लेना है, सिक्स नंबर वाले फोटो पर। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा आगे चलाना है, थोड़ा सा आगे। और थोड़ा सा आगे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए जहाँ पर पूरे वाइट स्क्रीन आप लोग को देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप लोग को वहाँ पर चले जाना है और वहाँ पर जाने के बाद ट्रिम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, सेकंड नंबर वाला ऑप्शन ट्रिम राइट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से आप लोग को शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक शेडो वाला पीएनजी इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले शेडो पीएनजी इमेज को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को इस शेडो, शेडो पीएनजी इमेज के साइज को नीचे से कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है, कुछ इतना पूरे फुल। उसके बाद दोस्तों इस शेडो इमेज को आप लोग को नीचे में यहाँ पर रख लेना है, यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चलाना है। नीचे आने के बाद इस शेडो पीएनजी इमेज के ड्यूरेशन को आप लोग को पूरे लास्ट तक कर देना है, जितनी देर तक आपका स्टेटस वीडियो का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को यहाँ पर नीचे चलाना है इसके फिल्टर वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर बेसिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके बी जीरो फाइव वाले को सेलेक्ट कर लेना है, बी जीरो फाइव को। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों सिंपल आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद फिर से शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक म्यूजिक प्लेयर वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर आप लोग इस वाले म्यूजिक प्लेयर वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को इसके भी मिक्सर वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, इस पर टैप करके इसके भी साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको जीरो पर रख लेना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी फिल्टर वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को बेसिक वाले इफेक्ट पर क्लिक करके बी जीरो फाइव वाले इफेक्ट को ऐड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से थ्री नंबर में मल्टीप्ले वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो मल्टीप्ले को सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को इस म्यूजिक प्लेयर वाला टेम्पलेट वीडियो के साइज को नीचे से कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है, कुछ इतना अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इस वाले टेम्पलेट वीडियो को नीचे में रख लेना है, यहाँ पर पूरे बीच में पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद सिंपली ऑडियो वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों आप अपना जिस भी गाने को अपने स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले गाने पर आप लोग को एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है, ऊपर से कट कर देना है। और कट करने के बाद दोस्तों आप जिस भी गाने को ऐड करेंगे अपने स्टेटस वीडियो में वो वाला गाना यहाँ पर ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप गाने को आधे पर से सेट करना चाहते हो या फिर कहीं से भी गाने को सेट करना चाहते हो तो आप लोग को एक बार वीडियो को प्ले करके यहाँ पर चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप गाने को जहाँ से भी सेट करना चाहते हो वहाँ से आप लोग को गाने पर क्लिक करके वहाँ तक आप लोग को कुछ इस प्रकार से कट कर देना है, शुरुआत से कुछ इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को गाने को दबा करके खींच करके पूरे शुरुआत में ला लेना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं गाने को पूरी शुरुआत से ही रखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं इसको फिर से पूरे शुरुआत तक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। ओ रब दी कसम।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा कम देर तक का स्टेटस वीडियो बना करके आप लोगों को दिखाया हूँ। आप अपने फोटो के साथ या फिर किसी के फोटो के साथ इसी प्रकार से ज़्यादा देर तक का भी स्टेटस वीडियो बना सकते हो। और उस स्टेटस वीडियो में आप जिस भी गाने को ऐड करना चाहो, जिस भी ट्रेंडिंग वाला सॉन्ग को ऐड करना चाहो, उस गाने उस सॉन्ग को अपने मनपसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो, सेट कर सकते हो। या फिर दोस्तों अगर आप लोग भी इसी वाले गाने को अपने स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, तो इस वाले गाने का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले गाने को अपने स्टेटस वीडियो में ऐड कर लीजिएगा, सेट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इस वाले स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर क्वालिटी में आप लोग को सात सौ बीस पी या फिर नहीं तो एक हज़ार अस्सी पी को सेलेक्ट कर लेना है।
फ्रेम रेट में थर्टी को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर आप लोग को अपने हिसाब से रखना है। दोस्तों अगर आप लोग इसको आधे से कम पर रखते हो तो आपके स्टेटस वीडियो में थोड़ा सा क्वालिटी कम आएगा और कम एमबी में आपका स्टेटस वीडियो बन जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोग इसको आधे से ज़्यादा पर या फिर फुल पर रखते हो तो आपका स्टेटस वीडियो में पूरा फुल क्वालिटी आएगा और थोड़ा सा ज़्यादा एमबी में आपका भी स्टेटस वीडियो बनेगा। तो आप अपने हिसाब से इसको यहाँ पर रख लीजिएगा। उसके बाद सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपोर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को सेव कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए।
तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूं। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको एडिटिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। तो दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।